Hello दोस्तों, आज मालती और उसका पति कहीं सुबह सुबह जाने के लिए निकले हैं। देखते हैं सवारी किधर जा रही है। अरे रिंकी के पापा, आप कहाँ मुझे बिना बताए सुबह सुबह लेकर जा रहे हैं? बताते भी नहीं कहाँ जा रहे हैं। घर में पता है कितना काम पड़ा है। अरे तुम भी ना मालती, चलो जल्दी चलो, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ तैयार किया है मैंने। मुझे पूरा विश्वास है तुम्हें बहुत पसंद आएगा। बस थोड़ी ही दूर तो जाना है। अरे रिंकी के पापा, ये आपने मेरी आंखें क्यों बंद कर दी है बच्चों की तरह? बताइए ना, क्या है सरप्राइज़? हम पहुँचे कि नहीं? अरे तुम भी ना मालती, लो हम बस पहुँच गए। देखो अब अपनी आंखों से, तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा सरप्राइज़ है, तुम्हें बहुत पसंद आएगा। ये लो, अब इंतज़ार ख़त्म, मैं तुम्हारी आंखें खोलता हूँ। देखो अब अपनी आंखों से क्या सरप्राइज़ है। अरे रिंकी के पापा, ये आप मुझे कहाँ ले आए? और ये किसका घर है इतना बड़ा महल सा? ये कहाँ ले आए आप मुझे, बताइए ना, ये किसका घर है? अरे ये तुम्हारा घर है मालती, यानी कि हमारा घर है। हमारा घर? हमारा घर कैसे हो सकता है ये इतना बड़ा महल जैसा घर? आप बिना कुछ भी बोलते हैं। अरे नहीं मालती, ये हमारा ही घर है। दो महीने पहले मैंने लॉटरी जीती थी जिससे मैंने घर खरीदा। क्या आपने मुझे बताया क्यों नहीं इतनी बड़ी बात पहले? ये हमारा घर है। रिंकी के पापा, ये तो मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इतना बड़ा घर मुझे मिलेगा। अच्छा सुनो, मुझे गार्डन में कुछ काम है तो मैं वो कर कर आता हूँ, ठीक है? तुम जाओ अंदर जाकर आराम से घर देखो। ठीक है रिंकी के पापा, मैं जाती हूँ। अरे वाह, ये मेरा घर है, मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा। चलो सबसे पहले जाकर मैं ड्राइंग रूम देखती हूँ कैसा सजाया है। अरे वाह, ये ड्राइंग रूम कितना बड़ा और आलीशान है। अरे वाह, ये सोफ़ा सेट और पेड़ तो देखो। रिंकी के पापा की पसंद तो बड़ी अच्छी है, उन्होंने इतना सुंदर सामान वो भी मेरा बिना कैसे खरीद लिया। वाह, मैं तो बड़ी इम्प्रेस हूँ, बड़ी खुश हूँ। ये झूमर भी कितना सुंदर है और ये पेंटिंग भी, सब कुछ एकदम बढ़िया और परफेक्ट है। मैं तो बहुत ही खुश हूँ। मैं यहाँ पर अपने दोस्तों को बुलाकर खूब पार्टी दे सकती हूँ और हम खूब मज़े करेंगे। मेरे बच्चे, रिंकी भी कितनी खुश होगी यहाँ पर आकर, उसको भी तो विश्वास ही नहीं होगा रिंकी को भी कि उसका घर इतना सुंदर हो सकता है और इतना बड़ा हो सकता है। वाह, ये तो बहुत ही सुंदर है। चलो अब मैं किचन देखती हूँ, सबसे ज़रूरी पार्ट तो वही है घर का। अरे ये किचन भी कितना अच्छा है और सब कुछ आधुनिक है यहाँ तो। ये डाइनिंग टेबल भी कितनी बड़ी है, हमारे पुराने घर में तो छोटी सी थी। रिंकी के पापा को कितनी बार बोला मैंने नई ला के दो डाइनिंग टेबल, वो मानते ही नहीं थे, पर आज देखो उन्होंने मुझे सब कुछ एक साथ ही ला के दिया। यहाँ से नज़ारा भी कितना अच्छा है खिड़की से। मुझे कितने समय से एना और एल्सा के किचन की तरह आधुनिक सामान चाहिए था, जैसे ये फ्रिज, माइक्रोवेव, ओवन और नए तरीके का इलेक्ट्रॉनिक गैस स्टोव। मुझे सब कुछ चाहिए था, बट आज मुझे रिंकी के पापा ने एक साथ ही सब कुछ दे दिया। मैं बहुत खुश हूँ। मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि मेरा घर इतना अच्छा हो सकता है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं किसी बड़े होटल की किचन में आ गई हूँ। इतना सामान तो मैंने सच्ची बोलूँ किसी के घर में नहीं देखा।
चलो एक काम करती हूँ, अब ऊपर भी जाके देखती हूँ क्या क्या है वहाँ मेरे लिए सरप्राइज़। वाओ, मेरा घर कितना अच्छा है, यहाँ से तो व्यू भी अच्छा है, आसपास गार्डन है, अच्छा है। आसपास अगर घर होते हैं ना, बिल्डिंग होते हैं तो व्यू ब्लॉक हो जाता है। चलो ऊपर देखते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा बेडरूम है, इतना बड़ा भी। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मैं कहीं क्वीन एलिजाबेथ के महल में तो नहीं आ गई, बिल्कुल वैसा सा ही है। रिंकी के पापा की पसंद तो बड़ी अच्छी है, कहना पड़ेगा, मुझे पता नहीं था। अरे वाह, ये शीशा भी कितना अच्छा है, देखती हूँ इसके अंदर इतनी जगह है कि नहीं। हाँ, इसमें तो बहुत जगह है, मैं रोज़ आराम से उठकर यहाँ पर तैयार भी हो सकती हूँ और इसमें सारा सामान भी मेरा फिट हो जाएगा। मुझे बहुत टाइम से ऐसा ही बड़ा सा शीशा चाहिए था, मेरा पुराने घर का शीशा तो बहुत छोटा था। चलो अच्छा है, अब मेरे पास सब हो गया। हम्म, यहाँ अलमारी भी है, काफ़ी जगह है यहाँ पर, यहाँ पर सब रख सकती हूँ मैं, और बच्चों का भी सारा सामान यहाँ पर आ जाएगा। रिंकी की सारी ड्रेसेस फिट हो जाएगी और हम बहुत ही खुशी से रहेंगे। चलो अब एक काम करती हूँ, बाहर जाकर देखती हूँ। बाहर एक बालकनी दिख रही है, देखती हूँ वो कैसी है। अरे वाह, ये बालकनी तो बहुत ही बड़ी है, जितना मैंने सोचा था ये तो उससे भी बड़ी है। हमारे पुराने घर में तो ऐसा था ही नहीं, सिर्फ एक ही फ्लोर था। अब तो हमारे पास बहुत जगह है कि रिंकी आराम से खेल सकती है यहाँ पर। देखो यहाँ से नज़ारा कैसा है। अरे वाह, यहाँ तो दूर दूर तक दिखता है। और यहाँ टेबल, रेडियो और चेयर भी है जिस पे हम आराम से बैठकर सुबह सुबह चाय नाश्ता भी कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर आराम से बैठ के रोज़ रेडियो भी सुन पाऊँगी। मैं तो बहुत ही खुश हूँ यार, रिंकी के पापा ने तो आज कमाल ही कर दिया। मैं तो सच बोलूँ, मेरे सारे रिश्तेदार भी आएंगे ना जब मेरे नए घर, तो वो खूब खुश होंगे देख के। अरे रिंकी के पापा, मुझे घर बहुत पसंद आया, आपने ये कमाल कैसे कर दिया, ज़रा बताइए मुझे, मुझे बहुत पसंद आया ये घर। अरे मालती, बस यही तो मैं चाहता था कि तुम्हें बहुत पसंद आए, मैं बहुत खुश हूँ। आ रिंकी के पापा thank you, और भगवान जी आपका भी शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया भगवान जी कि आपने हमें इतनी तरक्की दी कि हम इतना बड़ा घर ले पाए। Thank you भगवान जी, बस ऐसे ही अपनी कृपा बनाए रखिएगा। मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ और अपने परिवार के लिए भी बहुत खुश हूँ। इसी तरीके की और कहानियाँ देखने के लिए और मालती और उसका परिवार अपने नए घर में क्या करते हैं देखने के लिए हमारा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.